Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to Logic Pathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे फोर्थ मई के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस और इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोग को मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप से, जिसका कि लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए आज के इस क्लास को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Don't decrease the goal, increase the efforts. तो कभी भी अपने गोल को डिक्रीज़ ना करें, चाहे कितना भी बड़ा गोल क्यों ना हो, तो कभी भी उसे क्विट ना करें या फिर उसे डिक्रीज़ ना करें। हमेशा क्या करें, उसे उस गोल को अचीव करने के लिए आपको अपने एफर्ट्स को इंक्रीज़ करना है, बस थोड़ी सी और हार्ड वर्क करना है ताकि आप उस गोल को अचीव कर सकें। शुरू करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, the Sitio Burle Marx site, a landscape garden in which city has been added to UNESCO's list of world heritage site. तो ये जो साइट है जिसका नाम क्या है, देखिए सीटीओ बर्ल मार्क्स साइट है, ये एक लैंडस्केप गार्डन है। हमें बताना है कि कौन से शहर में है जिसको अभी रिसेंटली ही UNESCO list of world heritage site में ऐड किया गया है। राइट आंसर देखिए यहाँ पे हो जाएगा रियो डी जेनेरियो। तो ब्राज़ीलियन सिटी है रियो डी जेनेरियो, जहाँ पे है एक site Sitio Burle Marx site, जो कि यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको ऐड किया गया है। ये जो गार्डन है इसमें 3500 स्पीशीज़ प्लांट की जो स्पीशीज़ हैं उससे भी ज़्यादा हैं, जो कि आपकी जो वहाँ के नेटिव हैं यानी रियो के जो नेटिव प्लांट्स हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। और इसको laboratory for botanical and landscape experimentation experimentation के लिए एक, एक, एक लेबोरेटरी जो है वो इसको माना जाता है। ये जो साइट है इसका नाम बर्ल मार्क्स के नाम पे रखा गया है, जो कि एक ब्राज़ीलियन लैंडस्केप आर्किटेक्ट थे, whose design of parks and gardens made he world famous. तो जो भी उन्होंने पार्क्स और गार्डन्स को डिज़ाइन किया है वो काफ़ी वर्ल्ड फेमस रहे, तो उन्हीं के नाम पर जो है वो इस साइट को नाम दिया गया है। ये भी ध्यान रखिएगा कि अगर कंट्री की बात करते हैं तो ये ब्राज़ील में है, और अगर सिटी पूछ लें तो आपका आंसर हो जाएगा रियो डी जेनेरियो। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which which country has extended a credit line with India by two two hundred million dollar in order to procure emergency fuel stocks in May 2022। So अभी रिसेंटली देखिए कौन सा कौन से देश कौन से देश ने भारत के साथ में 200 मिलियन डॉलर की जो क्रेडिट लाइन है उसको बढ़ा दिया है, किस चीज़ के लिए, कि वहाँ पे इमरजेंसी फ्यूल स्टॉक्स को प्रोक्योर करने के लिए। तो ये एक्सटेंड कहाँ पे किसने किया है, श्रीलंका ने। तो आप सभी को पता है कि श्रीलंका जो कि काफ़ी इस टाइम पे वहाँ पे क्राइसिस चल रहा है, सो इसी के चलते ये जो फैसला है वो लिया गया है। चार शिपमेंट्स देखिए मई 2022 में आने वाले हैं। ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो श्रीलंका में मार्च 2022 में जो इन्फ्लेमेशन यहाँ पर दर्ज की गई नियरली 30 परसेंट जो है 18.7 परसेंट से बढ़कर ये कितनी हो गई है? थर्टी परसेंट हो गई है। मतलब मार्च में यहाँ दर्ज की गई थी एटीन पॉइंट सेवन परसेंट, वहीं अप्रैल में जो ये इन्फ्लेमेशन है इन्फ्लेशन है यानी मुद्रास्फीति है, ये बढ़कर कितना परसेंट होगी? अप्रैल में थर्टी परसेंट हो गई है। श्रीलंका ने ऑलरेडी 400 मिलियन डॉलर को यूज़ कर लिया है और मल्टीपल शिपमेंट्स इन अप्रैल में of the 500 multiple credit line extended by India earlier in 2022। तो ये जो लाइन ऑफ क्रेडिट है ना, ये किसके साथ एक्सटेंड किया है हमें ये भी ध्यान रखना है। इसको इंडिया के साथ में इस क्रेडिट लाइन को एक्सटेंड किया गया है, यानी इसको बढ़ाया गया है। श्रीलंका की जो कैपिटल्स हैं, एक तो कोलंबो है, एक है श्री जयवर्धनेपुरा कोटे। करेंसी है यहाँ पे श्रीलंकन रूपी। प्रेसिडेंट का नाम है गोटाबाया राजपक्षे, प्राइम मिनिस्टर है महिंदा राजपक्षे। श्रीलंका जो है आपने अगर नोटिस किया हो तो यहाँ पे एक स्ट्रेट है जो कि काफ़ी ज़्यादा exams में पूछते हैं, तो यहाँ आपको ध्यान रखिएगा, यहाँ पे एक पाक स्ट्रेट है और एक और याद रखेंगे गल्फ ऑफ मन्नार जो कि इंडिया कॉन्टिनेंट से इसको सेपरेट करता है। तो कई बार ये पूछते हैं कि गल्फ ऑफ मन्नार किस किस के बीच में है या फिर पाक स्ट्रेट किस किस के बीच में है, तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है। Next question is Prime Minister Narendra Modi and Dash sign a green energy pact in Berlin as a major step towards climate action. तो प्राइम मिनिस्टर मोदी और हमें दूसरे यहाँ मिनिस्टर का नाम बताना है जिन्होंने अभी ग्रीन एनर्जी पैक्ट को साइन किया है बर्लिन में, जो कि एक तरीके से क्लाइमेट एक्शन की तरफ एक मेजर स्टेप है। तो ये साइन किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने और ओलाफ स्कोल्स, ठीक है। जो ओलाफ स्कोल्स है ना, ये आपको याद होगा कि ये जर्मनी के नए चांसलर अभी रिसेंटली ही बने थे। तो ये पैक्ट कहाँ पे साइन किया गया, अच्छा अगर ये पूछ लें तो राइट आंसर हो जाएगा बर्लिन में। तो दो तरीके से यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि किस किस के बीच में और कहाँ पे इसको साइन किया गया है। इस पैक्ट के तहत देखो ग्रीन हाइड्रोजन टास्क फोर्स को भी फॉर्म किया जाएगा। तो क्लाइमेट को लेके ही इस पैक्ट को साइन किया गया। जर्मनी की बात आती है तो देखिए आप मैप में देख सकते हैं यहाँ पे ये लोकेटेड है जर्मनी और कैपिटल है इसकी बर्लिन, करेंसी है यूरो। फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर यहाँ के हैं प्रेसिडेंट। यहाँ पे नेशनल स्पोर्ट्स कौन सा है? फुटबॉल।
Next question is Researchers from Stanford University have found the landscapes on the surface of dash in May 2022. अभी रिसेंटली देखिए स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने जो है वो एक लैंडस्केप पाया है किसके सरफेस पे, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा टाइटन। तो टाइटन की जो सरफेस है उसकी सरफेस पे एक लैंडस्केप यहाँ पर रिवील किया गया है और ये जो लैंडस्केप देखिए बना है ना, ये फॉर्म हुआ है due to global sand cycle driven by seasons. जो सैंड साइकिल्स चलती है उनकी वजह से ये लैंडस्केप यहाँ पे बन गया टाइटन के सरफेस पे। और टाइटन की बात करते हैं तो ये मून है, किसका मून है? सैटर्न का, ठीक है। सैटर्न यानी जो शनि ग्रह है ना उसका उपग्रह एक है टाइटन, जो कि लार्जेस्ट मून है सैटर्न सिस्टम का। टाइटन सेकंड लार्जेस्ट मून है हमारे सोलर सिस्टम का आफ्टर गैनीमीड, क्योंकि जुपिटर का जो मून है गैनीमीड ये सबसे बड़ा मून है और उसके बाद जो सेकंड नंबर पे है वो कौन सा है, वो है टाइटन, जहाँ पे इस लैंडस्केप को रिवील किया गया है। तो ये हमें याद रखना है। Next question is I ITC Limited has signed an MOU with which IIT to back research that will help India achieve its sustainable development goals. तो अभी रिसेंटली आईटीसी लिमिटेड ने कौन सी आईआईटी के साथ में एक समझौता साइन किया है और इस समझौते से क्या होगा कि इंडिया जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को, इंडिया को मतलब मदद मिलेगी कि वो एसडीजी को अचीव कर सके। तो इसके लिए आईटीसी इंडिया ने आईआईटी दिल्ली के साथ में एमओयू साइन किया है। दोनों क्या करेंगे देखिए, both will support research in identified science, technology, engineering and mathematics areas. तो इन फील्ड में रिसर्च को जो है वो सपोर्ट करेंगे। करंटली जो एरियाज आइडेंटिफाई किए गए हैं research are energy storage, low carbon coal transportation and plastic biodegradation. तो अनुसंधान के लिए पहचाने जाने वाले क्षेत्र जो होंगे वो आपके हो गए ऊर्जा भंडारण यानी एनर्जी स्टोरेज हो गया, लो कार्बन कोल ट्रांसपोर्टेशन हो गया, प्लास्टिक बायोडिग्रेडेशन हो गया। तो यहाँ पे हमें याद रखना है कि आईआईटी दिल्ली के साथ में इस एमओयू को साइन किया गया। अब भाई आईआईटी से न्यूज़ को थोड़ा सा रिवाइज करते हैं तो देखिए Aryabhatta research institute of observational sciences यानी अराइज, इसने आईआईटी रुड़की के साथ मिलकर एक एग्रीमेंट को साइन किया to foster collaboration and facilitate the advancement of knowledge. DRDO और आईआईटी के दिल्ली के साइंटिस्ट ने पहली बार जो है डिमॉन्स्ट्रेट किया है क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक को। आईआईटी रुड़की ने किसान मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया। तो ये कुछ आईआईटी से रिलेटेड न्यूज़ हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, India Statue of Unity has become the part of eight wonders of S C O list, where is it located? तो भारत में जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है उसे एस सी ओ के एट वंडर्स की लिस्ट में जो है वो शामिल किया गया या इस सूची का ये हिस्सा बन गया है। ये कहाँ पे स्थित है? यहाँ पे आएगा कि यह कहाँ पे स्थित है, तो राइट आंसर is Gujarat. तो ये कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ पे लोकेटेड है, तो गुजरात में एक जगह है केवड़िया जहाँ पे लोकेटेड है स्टैचू ऑफ यूनिटी। अच्छा, स्टैचू ऑफ यूनिटी है किसकी? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की है, जो कि इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले होम मिनिस्टर थे। टोटल इसकी जो अगर हम हाइट बात करते हैं तो 182 मीटर इसकी हाइट है और ये गुजरात के केवड़िया में लोकेटेड है। इस स्टैचू को अनवील या स्टैचू को इनॉग्रेट किया था one forty third birth anniversary of Sardar Patel in 2018। तो देखिए कई सारे क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं कि कब इसको इनॉग्रेट किया, कौन सी बर्थ एनिवर्सरी पर किया, ये है कहाँ पर स्टैचू, किसकी है और इसकी हाइट क्या है। तो ये सारे क्वेश्चन जो कि यहाँ के पूछ सकते हैं। गुजरात से कुछ current affairs की बात करते हैं तो देखिए इंडिया का जो पहला global AYUSH investment innovation summit है ये आपका कहाँ पे हुआ? गुजरात में। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी गुजरात में ही लॉर्ड हनुमान जी की 108 फीट ऊंचे स्टैचू को अनवील किया। गुजरात के जो चीफ मिनिस्टर हैं भूपेंद्र पटेल, इन्होंने स्टूडेंट स्टार्टअप्स और इनोवेशन पॉलिसी को लॉन्च किया। गुजरात इंडिया का लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग हब बना। गो ग्रीन स्कीम और वतन प्रेम योजना यहाँ पे शुरू की गई। इसके अलावा देखिए गुजरात के चीफ मिनिस्टर ने ई नगर मोबाइल एप्लीकेशन और पोर्टल को भी लॉन्च किया। तो ये हमारी न्यूज़ सारी किससे रिलेटेड है? गुजरात से। अगला क्वेश्चन है which of the following has developed a farmers distress index. तो इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने किसान संकट सूचकांक को डेवलप किया है? तो राइट आंसर is NABARD. तो ये जो इंडेक्स है इसे नाबार्ड के द्वारा इसको डेवलप किया गया है। अब ये agriculture sector, the agriculture sector lender NABARD, जो कृषि क्षेत्र का ऋणदाता है नाबार्ड, उन्होंने डेवलप किया है फार्मर डिस्ट्रेस इंडेक्स कुछ सर्टेन पैरामीटर के बेस पर। ये जो पैरामीटर्स हैं वो कौन-कौन से हैं, जैसे कि रेनफॉल वेरिएशन हो गया, soil moisture, dry spells, temperature, pest, weed management among others. तो इन सब पैरामीटर्स के बेस पर जो है इस इंडेक्स को डेवलप किया है किसने? नाबार्ड ने।
Next question is in which in which India's या इन which state आएगा, देखिए यहाँ पे in which state India's first ethanol plant has been inaugurated. तो भारत के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? Right answer is Bihar. तो बिहार में पहला इथेनॉल जो प्लांट है इसको इनॉग्रेट किया गया है। इथेनॉल का यूज़ हम क्यों करते हैं, क्या करते हैं, देखिए तो इथेनॉल एक लिक्विड है जो कि अल्कोहल फैमिली से है और इसको हम ब्लेंडिंग के लिए यूज़ करते हैं। मतलब इसे हम पेट्रोल और डीजल के साथ में ब्लेंड करते हैं ताकि जो कॉस्ट है उसको रिड्यूस किया जा सके। ऑल्सो जो एमिशन होता है या आप कह लो जो कार्बन एमिशन रहता है उसको भी कम करने में इथेनॉल मदद करता है। तो ये भारत का पहला इथेनॉल प्लांट है जिसको बिहार में इनॉग्रेट किया गया है। This plant is India's first grain based ethanol unit. It would run on risk rice husk and maize. तो चावल की जो भूसी होती है और ये मक्का होता है उसके ऊपर, उससे यहाँ पर क्या बनाया जाएगा, इथेनॉल को बनाया जाएगा। अब बात आती है देखिए बिहार की। तो बिहार की स्टेब्लिशमेंट हुई 22 मार्च 1912 को। Capital of Bihar is Patna, chief minister Nitish Kumar and governor Phagu Chauhan. Folk dancers में ध्यान रखेंगे, विदेशिया पूछते हैं, जुमरी भी पूछा जाता है काफ़ी ज़्यादा, ये सब इम्पॉर्टेंट हैं। और बिहार में लोकसभा की सीट है 40, राज्यसभा सीट है 16 और यहाँ पे असेंबली सीट है 243। Next question is which bank has become the first public sector bank in India to go live on the account aggregator ecosystem? तो कौन सा बैंक जो है एग्रीकर एग्रीगेटर इकोसिस्टम पर लाइव होने वाला भारत का पहला पब्लिक सेक्टर का बैंक बना है? बैंक का नाम हो जाएगा Union Bank of India is the right answer. ये जो देखिए अकाउंट एग्रीगेटर सिस्टम है या फ्रेमवर्क है, ये इंश्योर करेगा swift data sharing with the consent of the user and eliminate the need for physical document. तो इससे देखिए जो फिजिकल डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है वो तो जो है वो क्या हो जाएगी, एलिमिनेट हो जाएगी, यानी उसको ये समाप्त करेगा। साथ ही में यूज़र्स की सहमति से तेज़ी से यहाँ पर जो डेटा है उसको शेयर भी किया जाएगा। तो Union Bank of India is the right answer. Union Bank of India इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई इलेवेंथ ऑफ नवंबर 1919। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और सीईओ है Raj Kiran Rai ji. Union Bank of India में देखिए 30 अगस्त 2019 को फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी ने अनाउंस करा कि जो आंध्रा बैंक है, आंध्रा एंड कॉरपोरेशन बैंक, इनको किस में मर्ज किया, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में जो है वो इन बैंक्स को मर्ज किया।
Next question is who has been appointed as a new director of the Corbett Tiger Reserve in Uttarakhand in May 2022? देखिए अभी रिसेंटली हमें बताना है कि उत्तराखंड में जो कॉर्बेट टाइगर रिजर्व है उसके नए महानिदेशक के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है। राइट आंसर हमारा देखिए हो जाएगा यहाँ पे Naresh Kumar is the right answer. तो ये कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के नए डायरेक्टर अपॉइंट किए गए हैं। ये 1919 बैच के इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ऑफिसर हैं, जिनको सिंपली हमें ध्यान रखना है कि डायरेक्टर पद के लिए अपॉइंट किया गया। अगला क्वेश्चन है देखिए, who has been appointed as the adviser to prime minister Narendra Modi ji. तो अभी रिसेंटली नरेंद्र मोदी जी के सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर is Tarun Kapoor जी को अपॉइंट किया गया है। ये 1987 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं एंड ये रिटायर हैं एज अ पेट्रोलियम सेक्रेटरी पद से। इससे पहले ये देखिए इन्होंने वाइस चेयरमैन पद पर रही है दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी के, और इनके पास एडिशनल चीफ सेक्रेटरी का पद भी रहा हिमाचल प्रदेश में। तो ये तो हमें नहीं पूछते हैं देखिए कि पहले कौन से पद पर रही हैं, लेकिन डायरेक्टली ही पूछेंगे कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के सलाहकार पद पे अपॉइंट किया गया है तरुण कपूर को। अगला क्वेश्चन है देखिए, who has replaced Mridul Sagar in monetary policy committee of the Reserve Bank of India. तो भारतीय रिजर्व बैंक की जो मौद्रिक नीति कमेटी है उसमें मृदुल सागर की जगह जो है वो किसने ली है? राइट आंसर हो जाएगा राजीव रंजन। तो ये जगह, ये उनकी जगह पर किससे अपॉइंट किया गया है? राजीव रंजन को अपॉइंट किया गया है और इन्होंने मृदुल सागर को रिप्लेस किया। राजीव रंजन ये सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के साथ में 33 सालों से ज़्यादा जुड़े हुए हैं और हाल ही में इनको इकोनॉमिक और पॉलिसी रिसर्च डिपार्टमेंट का हेड भी अपॉइंट किया गया था। कुछ रिसेंट अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं तो देखिए lieutenant general B S Raju ये वाइस चीफ बने हैं इंडियन आर्मी के। विनय मोहन क्वात्रा ये इंडिया के नए फॉरेन सेक्रेटरी बने। Former SBI chairman Rajnish Kumar इन्होंने इंडीफी टेक्नोलॉजी को ज्वाइन किया है ऐसा एडवाइज़र के तौर पर। और विजय सांपला ये एनसीएससी के चेयरपर्सन बने हैं सेकेंड टाइम। अगला क्वेश्चन है, in weight lifting who scripted history by becoming the first Indian to win a gold medal at the IWF Junior World Championship at Heraklion in Greece. तो ग्रीस के हेराक्लियोन में जो जूनियर चैम्पियनशिप हो रही है इसमें गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बनकर हिस्ट्री किसने क्रिएट करी है? तो राइट आंसर हो जाएगा हर्षादा शरद गरुड़ ने इसमें जो है गोल्ड मेडल जीता और एक हिस्ट्री क्रिएट करी है क्योंकि ये भारत के लिए पहला इसमें गोल्ड मेडल उन्होंने लिया। और उन्होंने देखिए she lifted 155 kilograms in the 45 kilogram weight category, जिसमें स्नैच में 70 किलोग्राम्स भी शामिल था। तो हमें सिर्फ यहाँ पे गोल्ड मेडल का नाम ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन is Meghalaya में देखिए which edition of Meghalaya Games 2022 began began in May 2022 at various sports facilities in Shillong. तो मेघालय गेम्स 2022 का ये कौन सा संस्करण जो है अभी अभी शुरू हुआ है? तो ये शुरू हुआ है फोर्थ संस्करण, जहाँ पे शिलोंग में अलग-अलग स्पोर्ट्स जो है वो खेले जाएंगे। ओवरऑल यहाँ पर 2500 एथलीट्स इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। 19 different disciplines are participating in the mega sport event. और राज्य के फिफ्टी पचासवें स्टेटहुड डे सेलिब्रेशन के हिस्से के रूप में इसे आयोजित किया जाएगा। और ये गेम्स कब से शुरू हो जाएंगे? सेवेंथ ऑफ मे से। अगला क्वेश्चन है who among the following has become the fourth fastest athlete in 200 metres. तो 200 मीटर में चौथे नंबर के सबसे तेज एथलीट कौन कौन बन गए हैं? इनका नाम है एरियन नाइटन। तो एरियन जो नाइटन है ये अमेरिकन टीनेजर हैं और ये फोर्थ फास्टेस्ट एथलीट बने हैं टू टू हंड्रेड मीटर की रेस में। इनकी जो टाइमिंग रही है वो nineteen four point four nine second रही है और उसी मतलब इससे पहले उनका जो रिकॉर्ड रहा था वो 19.84 सेकंड का था और उसी में इन्होंने अपने ही रिकॉर्ड को ब्रेक किया 19.49 सेकंड के साथ। ये किससे पीछे है? तो देखिए सबसे जो फास्टेस्ट रिकॉर्ड नाम है वो है उसेन बोल्ट का, 19.9 19 सेकंड में इन्होंने इसे कंप्लीट किया। उसके बाद Yohan Blake 19.27 26 second and third number पे है अमेरिका के माइकल जैक्सन 19.32 और चौथे नंबर के फास्टेस्ट एथलीट कौन बन गए हैं? जो अभी नाम बताया एरियन नाइटन, और इनकी टाइमिंग है 19.49 सेकेंड की। कुछ अगर हम बात करते हैं स्पोर्ट्स न्यूज़ की तो देखिए आर माधवन के जो बेटे हैं वेदांत माधवन, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है स्विमिंग में एट डेनिश ओपन 2022 जो कि कोपेनहेगन में हुआ। पीवी सिंधु ने ब्रॉन्ज मेडल जीता एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप में। मैक्स वर्स्टैपेन ने Laureus sportsman of the year 2022 इसके लिए उनको चुना गया। फॉर्मूला वन जो अभी एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स हुई है ये किसने जीती? मैक्स वर्स्टैपेन ने। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए क्विक रिवीजन कर लेते हैं हम लोग। The armies of India and which country were held staff talk. तो अभी फ्रांस और भारत की आर्मी के बीच में स्टाफ टॉक हुई है ताकि दोनों देशों की जो एंटिटी है उनके बीच में कोऑपरेशन को बूस्टअप किया जा सके।
यूएस ने देखिए किस देश को फिर से उस सूची में रखा है जिससे उनके ऊपर क्या किया जाएगा, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिलेटेड इश्यूज़ की निगरानी की जाएगी। तो चाइना और रशिया को लिस्ट में शामिल किया। कौन सी सिटी में यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने 12 नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन किया है? तो सिटी कौन सी है यहाँ पे? हैदराबाद। नेक्स्ट देखिए पोसोको ने अभी किस आईआईटी के साथ में एक एमयू साइन किया है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आईआईटी दिल्ली। नेक्स्ट देखिए, किस मिशन के तहत आईएनएस घड़ियाल ये कोलंबो पहुँचा है to deliver critical life saving medicine? तो मिशन का नाम है Sagar I X. Ministry of skill development entrepreneurship has sign an MOU with ISRO. तो इन्होंने इसरो के साथ में एमओयू साइन किया। Who inaugurated a joint conference of chief ministers and chief justice of high court? तो अभी चीफ मिनिस्टर्स की, चीफ जस्टिस की जो हाई हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की जो एक कॉन्फ्रेंस हुई, इस कॉन्फ्रेंस को इनॉग्रेट किया है नरेंद्र मोदी जी ने। मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस, इन्होंने उज्ज्वला दिवस सेलिब्रेट किया किस दिन? तो फर्स्ट मई को, क्योंकि फ्रेंड्स फर्स्ट मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया में इस स्कीम को शुरू किया गया था। कौन सी इंडियन बॉक्सर हैं जिनको जो कि जिन्होंने साझेदार या पार्टनरशिप करी है ड्रीम स्पोर्ट फाउंडेशन के साथ मिलके to launch the dream jab programme? तो ये पार्टनरशिप किसने करी है? मैरी कॉम ने। अगला क्वेश्चन है, ambulance service for sick and injured cow was inaugurated in which district of Assam? Right answer is right answer हो जाएगा देखिए डिब्रूगढ़। इसके बाद देखिए कौन से स्टेट है जिसने Israel based I S M C analogue fab private limited के साथ में एक एमओयू साइन किया है? तो कर्नाटक ने ये एमओयू साइन किया है। Who among the following जिन्होंने विटली गोल्ड अवार्ड जीता? तो विटली गोल्ड अवार्ड किसने जीता? चारुदत्त मिश्रा ने। कौन सा टीवी सीरीज टीवी सीरीज़ है दूरदर्शन का जिसको exchange for media news broadcasting award से सम्मानित किया गया है? तो टीवी सीरियल का जो है उसका नाम है best friend forever. Who conferred the highest diplomatic award by the Ministry of Foreign Affairs of Peru? Right answer हो जाएगा आर्देशीर बी के दुबाश। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे कंप्लीट रिवीजन क्वेश्चंस। कल मैंने आप लोगों से पहला क्वेश्चन पूछा था कि सरदार वर्दी मोहम्मदेव ये किस देश के प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए? तो राइट आंसर is Turkmenistan. तो अभी रिसेंटली यूजीन पार्कर इनका निधन हुआ, ये अमेरिकन एस्ट्रोफिजिस्ट थे। तो राइट आंसर है प्रदीप दास, नंदिता मित्तल एंड सुनील कुमार। बाकी सभी स्टूडेंट्स ने भी बिल्कुल सही आंसर्स करे हैं।
आज का पहला क्वेश्चन है, गोवा के नए डायरेक्टर जनरल कौन बने? सेकंड क्वेश्चन, कौन से राज्य की सरकार ने विनय समरस्य योजना को लॉन्च किया है और इसका मेन पर्पस है टू इरेडिकेट अनटचेबिलिटी। तो यहाँ पे आपको स्टेट बतानी है और स्टेट के साथ साथ आप सीएम और गवर्नर भी ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की class. Thank you so much for watching this video and इसी तरीके से आप रेगुलर ज़रूर फॉलो करें current affairs की क्लास को। Thank you.